नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार के ग्राम जनप्रतिनिधियों खासकर मुखियाओं को सरकार के द्वारा हथियार के लिए लाईसेंस उपलब्ध कराया जाएगा। बीते महीने बिहार सरकार के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने इस बात को साफ कह दिया था कि जनप्रतिनिधियों की सुरक्षा के लिए सरकार उन्हें लाईसेंस देगी ताकि वो हथियार रख सके। लेकिन अब इसको लेकर सरकार के तरफ से एक बड़ा जो निर्णय है वो निकलकर सामने आया है, जहां पर लाईसेंस देने से पहले सरकार ने जनप्रतिनिधियों के सामने एक बहुत बड़ी शर्त रख दी है और बिना इस शर्त के उन्हें लाईसेंस मुहैया नहीं कराया जाएगा। साथ ही साथ सरकार ने बिहार के सभी जिलों के DM को पत्र भी भेज दिया है। दरअसल बिहार में मुखिया एवं पंचायत प्रतिनिधियों को शर्त के साथ हथियार का लाईसेंस दिया जाएगा। इस संबंध में सरकार ने सभी जिलों के DM और एसपी को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि पंचायती राज विभाग की तरफ से यह अनुरोध किया गया है कि भारत सरकार के गृह मंत्रालय द्वारा शस्त्र संबंधी पूर्व के नियमों को अधिक्रमित करते हुए शस्त्र नियम 2016 अधिसूचित किया गया है। यह 15 जुलाई 2016 से प्रभावी है। गौरतलब है कि अब आयुध संबंधित सभी मामले आयुध अधिनियम 2016 के तहत संपादित किए जाने हैं। उक्त नियम के तहत शस्त्र अनुज्ञप्ति की स्वीकृति के लिए जिला दंडाधिकारी सक्षम प्राधिकार है। गृह विभाग के अवर सचिव गिरीश मोहन ठाकुर ने अपने पत्र में उल्लेख किया है कि शस्त्र अनुज्ञप्ति की स्वीकृति संबंधित आयुध अधिनियम 2016 का दृढ़ता से पालन करने का निर्देश जारी किया गया है। ऐसे में पंचायती राज प्रतिनिधियों से प्राप्त शस्त्र अनुज्ञप्ति से संबंधित आवेदन को नियमानुसार निष्पादित करें। सरकार ने सभी जिलों के DM को पत्र भेज दिया है और उसमें सारे जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के समापन के बाद कई बार ऐसी खबरें निकल कर आई कि जनप्रतिनिधियों की खुलेआम हत्या कर दी गई, जिसके बाद जनप्रतिनिधियों की तरफ से लगातार इस मांग को उठाई जा रही थी कि सरकार एक कड़ा कदम उठाए ताकि उनकी सुरक्षा सही तरीके से हो पाए। ऐसे में जनप्रतिनिधियों का ये कहना था कि उनके सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम सरकार की तरफ से किए जाने चाहिए, जिसके बाद बिहार सरकार के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने इस बात का ऐलान किया था कि बिहार के जनप्रतिनिधियों को लाईसेंस मुहैया कराया जाएगा ताकि वो हथियार रख सके, अपनी सुरक्षा कर सके। साथ ही साथ बॉडीगार्ड भी उपलब्ध कराया जाएगा। इसको लेकर भी मंत्री के तरफ से बातें कही गई है। अब सरकार ने पत्र जारी कर दिया है, जो भी कुछ दिशा निर्देश हैं वो सब इस पत्र में लिखे हुए हैं और इन शर्तों का पालन करने के बाद ही जनप्रतिनिधियों को लाईसेंस मुहैया कराया जाएगा। अगर इन शर्तों का सही रूप से पालन नहीं कराया गया तब सरकार की तरफ से जनप्रतिनिधियों को उनकी सुरक्षा के लिए ना तो बॉडीगार्ड मिलेंगे और ना ही लाईसेंस मुहैया कराया जाएगा। और अवैध रूप से हथियार रखना पूरी तरीके से इलीगल है और अगर किसी जनप्रतिनिधि ने बिना शर्त के हथियार रखा तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।